नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 15 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है सोमवार का है। क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, वर्षा ऋतु है, आषाढ़ महीने की शुक्ल पक्ष की नवमी है, नक्षत्र स्वाति है, योग सिद्ध है। दिन का जो करण है वो बाल है और जो रात का करण है वह कौलव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर तेरह मिनट से लेकर तीन बजकर तिरपन मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से लेकर बारह बजकर छप्पन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। इसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा सुबह सात बजकर तीस मिनट से लेकर नौ बजकर ग्यारह मिनट तक और यमगंड काल सुबह दस बजकर इक्यावन मिनट से लेकर बारह बजकर इकतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन तुला राशि में भ्रमण करेगा। आज ही के दिन मंगल और हर्षल की युति भी होने जा रही है। यह परिस्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में मंगल और हर्षल की युति होने जा रही है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन दो तीन बातें हैं जिस पर ध्यान देना काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर ध्यान देना होगा। अनावश्यक खर्चे हो सकते हैं, अनवांटेड इन्वेस्टमेंट हो सकते हैं। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में भी आपको ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में मंगल और हर्षल की युति होने जा रही है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। कटना, छिलना, इस प्रकार के शारीरिक व्याधि आज के दिन आपको होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, छोटे हो या बड़े, आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। भावनाओं के पीछे किसी भी प्रकार के गलत निर्णय नहीं लेना। आपके जो अंदाज है वो पूरे के पूरे चूक सकते हैं, उसका जो खामियाजा है वह आने वाले कई महीनों तक आपको भुगतना पड़ सकता है। तो खुद पर थोड़ा कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में मंगल और हर्षल की युति भी होने जा रही है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ भी मिलेंगे, लेकिन आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही ज़्यादा रिमोट साबित होंगे। स्ट्रेस टेंशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, छोटे हो या बड़े, किसी भी क्षेत्र से रिलेटेड आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। लोन लेना, किसी को भी कमिटमेंट, प्रॉमिसेस, ऐसी बातें बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। प्रेशर, स्ट्रेस, फ्रस्ट्रेशन काफ़ी ज़्यादा आ सकते हैं। तो बिल्कुल भी आउट ऑफ द वे जाके कोई भी काम नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में मंगल और हर्षल की युति भी होने जा रही है। सबसे महत्वपूर्ण बात, आज का जो दिन है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आप रह सकते हो, घर पर रहना पसंद करोगे, करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। घर से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो, कर सकते हो। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में पैसे से रिलेटेड कोई भी काम बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार जो भी गर्भवती महिला है उन्होंने भी खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड समस्या सामने आ सकती है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में मंगल और हर्षल की युति भी होने जा रही है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार सबसे महत्वपूर्ण बात, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कई प्रकार की समस्या या फिर स्ट्रेस आने वाले दो से तीन दिनों में सामने आ सकते हैं।
किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जिसके वजह से आपका कार्य क्षेत्र से रिलेटेड बड़ी बड़ी कोई अगर बदलाव हो रहे हैं तो वो निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो सहकर्मी या फिर वरिष्ठ होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आपको स्वयं पर कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। हालांकि घूमना फिरना ज़्यादा आज के दिन होने की संभावना बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के भाग्य भाव में मंगल और हर्षल की युति भी होने जा रही है। दिन आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। लेकिन किसी भी प्रकार के निर्णय भविष्य को लेकर आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना होगा। आपकी जो पब्लिक इमेज है उसको धक्का लगने जैसी कुछ बातें हो सकती हैं, तो चौकन्ना रहना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के तुला राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में रवि, मंगल और हर्षल की युति होने जा रही है। आज आपका कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल बहुत ही अच्छी देखी जाएंगी। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। एक्सीडेंट प्रोन जैसी परिस्थितियां बन सकती है। कटना, लगना, छिलना, इस प्रकार के शारीरिक व्याधि जैसे बातें हो सकती है, तो अलर्ट रहना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण, वृश्चिक राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित मंगल और हर्षल की युति भी होने जा रही है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन, ये जो सभी बातें हैं वो आज के दिन बहुत ही ज़्यादा सामने आ सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय किसी भी क्षेत्र से रिलेटेड आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आने वाले दो से तीन दिनों में भी आपको बहुत ही चौकन्ना रहना होगा। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। उनके साथ जो लड़ाई झगड़े ज़्यादा हो सकते हैं उसका परिणाम आपके वैवाहिक जीवन पर सीधा सीधा हो सकता है, तो खुद पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा, धनु राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित मंगल और हर्षल की युति होने जा रही है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। एक्सीडेंट प्रोन जैसी परिस्थितियां सामने आ सकती हैं, ध्यान रखिए। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में मंगल और हर्षल की युति होने जा रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ नए जो बातें हैं कार्य क्षेत्र से रिलेटेड भी हो सकती हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर जो बातें हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम पर जा सकती है। जो गर्भवती महिला है उन्होंने स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आने वाले दो से तीन दिनों में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो बातें एक्सट्रीम पर जा सकती है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना, आपके जो अंदाज है वो पूरे के पूरे चूक सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के चतुर्थ भाव में मंगल और हर्षल की युति होने जा रही है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। मूड भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आज आपके जो अंदाज है वो भी सही साबित होते हुए नजर आएंगे। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो लोग हैं उनके साथ जो बातें हैं वो काफ़ी एक्सट्रीम पर जा सकती है और जिसका असर आपके दैनिक जीवन पर होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। आपके घर में यदि अगर कोई पुरुष किसी व्याधि से पीड़ित है तो उसके जो व्याधियां हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम पर जा सकती हैं आने वाले दो से तीन दिनों में। ध्यान रखिए, अलर्ट रहना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार वास्तु से रिलेटेड कोई भी काम आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के तृतीय भाव में मंगल और हर्षल की युति भी होने जा रही है। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, उसी प्रकार इजी मनी के पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना, कोई भी रिस्क नहीं लेना, किसी को कमिटमेंट प्रोमिसेस वाले बातें बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप ट्रैवलिंग करने जा रहे हो आने वाले दो से तीन दिनों में तो स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। कटना, छिलना, एक्सीडेंट प्रोन जैसी परिस्थितियां सामने आ सकती है, तो बहुत ही कंट्रोल करना, अलर्ट रहना आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 15 जुलाई 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।